दबंग सरकार बनाई थी दबंग सरकार लोगों तब पहुंची है या जो भी उसके रेविव पहुंचे हैं वो हमारी मीडिया के द्वारा पहुंचा है तो सबसे पहला सम्मान मैं अपनी मीडिया करना चाहता हूं कि उसके जजिए वी खीया में सरने मीडिया के पहलं ही तो यह जो वोटा साब जहार है, हमारी मिल्या के लिए तो मैं जिल से यह घंड़ा देखा हूं कि हमारी मिल्या हमिशा में सपोर्ट करती है यह घंड़ा देखा है, जिन्होंने नजाने कितने सिंगरों को फेमस किया है अपनी कलम के जरिये और उनका पूरा सहयोग और पूरा प्यार हमारे चैनल को मिल रहा है और हमारी फिल्म दबंग सरकार के भी जो भी गाना आप लोगोंने देखा है या सुना है जो हिट हुए है उसके लिरिक्स राइटर तो मैं दूसरा सम्मान अपने सबसे प्रिये छोटे भाई को देना जायता हूं आजाज सिंग जी और हम लोग साथ में काम कर रहे हैं नई शुरुवाट हो रही है तो ग्लोबल म्यूजिक जिन्शन के लिए मेरा तीसरा सम्माने हमारे छोटे भाई है पंकर मिश्रा जी साथ में काम कर रहे हैं यह विबान्शु जी है यह बहुत अच्छे क्रियेटिव विएक तो इन सब लोगों का प्यार मिल रहा है लग्गी जी है कोडिशन पर याला इनके बगर तो सारे काम बदूर हैं तो अब हम लोग काम के शुरुआ करते हैं जिस घडी का हम लोग बहुत दिनों चैनल हैं जिसमें अभी सौंग से लेके आगे फिल्म तक का जो भी एक सरकुलम होता हूँ हम लोग इसमें करेंगे आयफा म्यूजिक वर्ड हमारे दोरा बनाई गई है और आर्वी बीड्स जो हमारे दवं सरकार में एक प्रोडूसर थे यानि हमारे पार्टनर लखनों के Mr. Rahul Vora की कंपनी है RV Beats तो Rahul Vora जी की फ्लाइट मिस्स हो गई है तो उनको मैं ही रिप्रेजेंट कर रहा हूँ या पंकर जी रिप्रेजेंट कर रहे है तो दो म्यूजिक कंपनी का निर्मार हम लोगों ने किया है एक का नाम है IFA, IFA Music World और दूसरी कंपनी का नाम है RV Beats जिस पे आगे आने वाले समय में जैसे आप लोग ने दबंग सरकार जैसी फिल्म देखी तो आगे आने वाले समय में हम लोग की जोड़ी कुछ अच्छे काम लेके आने की कोशिश करेगा तो आज उसका शुब आराम करने जा रहे हैं तो आप लोग की पर्मिशन हो तो हम लोग कर सकते हैं बिल्कुल थेंक्यू आईए तो ये हमारी कंपनी है IFA Music World और इसमें दो डबलू लगे हुए है ये निम्रोलाजी है spelling mistake नहीं है तो आप लोग इसको अधरवाइज ने लीजिएगा और दूसरी कंपनी है आप लोग को ये दिखने लगेगा इसमें अभी गाना एक पर चुका है और कुछ गाने हम लोगोंने क्रियेटिव गाने बनाए है जिसका पोस्टर लॉंच भी है Global Music Commission तो ये तीन कंपनी है तीनों कंपनी मिल के कुछ धमाल करने वाली है जल्द ही आपके सामने और Global Music Junction के बारे में आपने सुना ही होगा काफी चर्चा में है तो आप ये तीनों लोग комуने कंपनी मिल के कुछ निया धमागा करने आरही है जिसके बारे या होई गाने आपको अच्छे ही मिलेंगे और पोस्टर से पता चल रहा हूँ कुछ ग्रेटीव वने वाला है तो गाने अच्छे मिलेंगे आपको और सब लिरिक्स हमारे आजाद भाई की देन है नए-ने कंटेंट मार्केट में आने वाले है तो पहला कंटेंट यह है लाहिकवा कैसे करिया होई इसमें एक कहानी है और इसमें किरदार निभाया है मौसम जी ने और हमारा ही स्टुडेंट है इंडियन फिल्म एकेडमी का जिसने इसमें फीचर किया है और इसको गाना गाया है शिल्पी जी ने चिल्पी राज को आप सुलोक जानते ही तो ये पहला है सौंग यली जी और इस कर उराफ किया है हमारे लख्की जी नए ये भी शिल्पी जी का गाना है और इसके रचयता है हमारे आजाद भाई और जल दो ही ये भी आपके सामने आने वाला है लात भात सुनने मड़ा आजीब लग रहा होगा लेकिन बहुत बढ़िया कंटेंट है और इसको भी वीडियो शूट किया है विभांशु जी ने और कोरियोग्राफ किया है लक्की जी ने सईया क्या थोड़ा शराबी हुआ यह भी बहुत अच्छा गाना है इसको फीचर किया है ग्लोरी महंता ने और निर्माड किया इन्हों ने शूट किया है हमारे प्रे मित्र विभांशु जी और कोरिवराफर हैं लक्की जी तो यह अभी कुछ पोस्टर विल्क रिलीज कर रहे हैं गाने जिसमें राणी ने फीचर किया है यह भी अंतरा जी का गाना है तो यह कुछ गाने जिनके पोस्टर हम लोगों ने डाल दिया है अलिब यह वल्रालाब कि जो भी हम गाना सुनते हैं या देखते हैं उसको बनाने के लिए सिर्थ कोई एक वेक्ति जिम्मेदार नहीं होता है उसके पीछे कई लोगों की मेहनत जुड़ी होती है सबसे पहली मेहनत होती है हमारे जो लिरिक्स राइटर होते हैं उनकी मेहनत होती है दूसरी मेहनत जो म्यूजिक बना रहे होते हैं उनकी होती है जो म्यूजिक कंपोज करते हैं या जो प्रोग्रामिंग करते हैं उसके बाद singer आता है, singer उसको गाना गाता है उसके बाद shoot किया आता है, shoot करने में director की responsibility होती है cameraman की responsibility होती है, makeup, light man और जो career buffer होते हैं वो तो अपनी industry में जो हमने ये पहल करी है उसमें खास बात point number one है कि हमारे इस company में जो भी गाना होगा उसमें हर उस technician की उतनी ही value होगी जितनी की हर जगे पे होनी चाहिए यानि की जितना singer की value है, जितना actor की value है उतनी ही value, lyrics writer, music director, सब की एक बराबर value होगी point number one point number two जो अलक है या थोड़ा सा महत्तुपून है इस channel पर जो भी नए कलाकार है चाहे वो singer हो, चाहे वो actor हो, dancer हो उनका video जब भी हमारे पास आएगा तो उसको हम लोग जाचेंगे, परकेंगे अगर वो हमारे creative criteria से परे होता है पार करता है या हम लोग उसको accept करते हैं तो वो गाना हम लोग free में नहीं लेंगे और उस गाने की उसको cost दी जाएगी और अगर उस गाने को हमारे channel पर डालके उससे कुछ भी revenue मिलता है तो 50% का उसको revenue भी दिया जाएगा मतलब कोई भी काम free में नहीं होगा तो ये दो main point है इस channel की एक और खास बात है कि इस channel के साथ कई producers जुड़े हुए है जिनोंने अपने हाथ को आगे बढ़ा है इस channel को आगे बढ़ाने के लिए मैं उनका नाम भी लेना चाहूँगा उसमें से हैं श्री पंकज मिश्रा जी यानि कि हमारे छोटे भाई भी हमारे साथ में है श्री अजे प्रकाश पांडे जी श्री संतोष कुमार मिश्रा जी श्री अखंड प्रताप सिंग श्री सुनील दिवाकर श्री रितेश ठाकूर श्री राम चंडर पाठक राजेश चंडर पाठक श्री राजेश जैसवाल श्री संतोष कुमार और श्री अनिल कनोजिया यानि इतने प्रोडूसर्स की टीम हमारे साथ में लगी हुई है कुछ बड़ा काम करने के लिए तो इन सब लोग के आशिरवात के साथ में इन सब लोग के साथ के साथ में और आजाद भाई के साथ में हम लोग इन दोन चैनलों का निर्माल कर रहे हैं और जल्द ही इस चैनल पे छोटे, बड़े, मध्यम जो भी आप क्रैटेरिया करते हैं क्योंकि quality सिर्फ एक ही चीज होती है जो आपको गाना अच्छा लग गया वो number one है, उसके सारे लोग number one है और जो गाना नहीं अच्छा लगा, वो थोड़ा सा उससे कम है तो हर तरीके गाने आपको इस चैनल पे जल्दी देखने को मिलेंगे अज़ार जी आप सर बहुत बहुत सुखाबना है, आज एक ही समय दो-दो music company launch होनी है दो-दो music company में क्या कुछ common है एक साथ किस तरह से ये काम करेंगे वो गई हाँ, दोनों companyों में जो मैंने अभी पताया है वो दोनों चीज़े दोनों companyों में रहेगा content important है, वो भी रहेगा कुछ market को देखते हुए जो common content होते है वो low gear हो गया या मतलब जो भी एक low gear type को तो वो तो हो गई दोनों companyों की खास बात ये रहेगी कि हम लोग जादा से जादा नए कलाकारों को मौका देंगे और उनकी cost को ध्यान में रखते हुए मतलब नए कलाकारों को अगर मौका दे रहे हैं या ऐसा नहीं है कि उनको हम यूज कर रहे है या फ्री कर रहे है सब दो company हैं दोनों में एकी तरह के content याईगी के अलग अलग जाएगी नहीं नहीं दोनों में अलग अलग content रहेंगे और ये company जो है किस तरह के songs ला रहे हैं भोजपूरी ला रहे हैं अभी शुरुआ भोजपूरी और अवधी मिक्स करके हम लोग कर रहे हैं मतलब भोजपूरी का भी content आपको देखने को मिलेगा और अवधी content देखने को मिलेगा इसके बाद जल्द ही हम एक हर्याणवी channel कोल रहे हैं फिर पंजाबी channel कोल रहे हैं उसके बाद हम लोग आएंगे हिंदी के channel पर क्याने की global करने की कोशिश करी जाएगी वर शुरुआत भोजपूरी और अवधी से करेंगे को कि हमारा जनम ही वहीं पर होगा है जितनी भी नई चीज़े होंगी वह आपको जो भी हो सकती है रिस्क लेने वाली हम लोग रिस्क लेने के लिए तयार है सपोर्ट आप सब लोगों का चाहिए होगा क्योंकि नई चीज़ लाएंगे तो accept करने में थोड़ा सा problem होती तो rap भी आएगा और हर तरीके की नए कुछ लोग रिस्क ले रहे हैं तो आप समझी रहे होगे कि गाने का लेवल किस लेवल पर पहुंच रहा है अभी बोचपूरी से हंदी पर पहुंच रहा है तो वह लोग रिस्क ले रहे हैं ऐसे हम भी रिस्क लेंगे जितना पहीया ने बताया है, फुला रिस्क लेते हैं, मेंसा रिस्क लिए हैं और आगे भी लेते रहे हैं कांथी दर्साप कोगें जो गाली लेते हैं और प्राइब लेते हैं हम अपना काम करते रहेंगे वेश्ट करने की कोशीज करेंगे, नया देने कोशीज करेंगे आपके नदर में आई एक पी क्या सोच होते हैं? जैसे भईया ने अभी कहा मैं पूरा फूल समर्थन करता हूं इंका और मेरी भी वही सोच है कि सबसे पहले तो जो कैमरे की पीछे लोग काम करते हैं उनको सम्मान मिलना चाहिए क्योंकि कोई हिट गाना जो भी आता है मार्केट में तो उसमें सभी का हाथ होता है, सिर्फ एक आदमी का नहीं होता है तो यहां पर वह सभी को सम्मान मिलेगा जो भी कैमरे की पीछे काम करते हैं और दूसरी चीज की वह सारे नए सिंगर भी आते हैं मार्केट में जो अच्छे प्रजेक्ट बना के लाते हैं, कंपनी यो देते हैं लेकिन उनको कोई वेनफिट नहीं मिलता तो इस कंपनी में उनको भी वेनफिट मिलेगा जिनके भी कंटेंट अच्छे होंगे अगर कोई गाना माले जी कि हमने दिया, लिखा, हमने दस गाने लिखा चार गाने हीट हो गए तो क्रेडिट कहीं और चला जाता है और छे अगर फ्लॉप हो गए तो क्रेडिट राइटर को आ जाता है कैमरे के पीछे जिदने लोग हैं सबको फ्लॉप पे क्रेडिट सबको मिलता है अलाज जी आप इस कंपनी से टाइब किया हैं तो आगे किसी कंपणी के आज लिखने हैं किस दर बीसे टाइब है पर फिलाल मैं आई अफ्लॉप मूज वर्ट और आरभीं बीट की लिए काम कर रहा है और यहसा वही टाइब नहीं है यह कंपनी हमसब्सक्राइब हमारी कंपनी है यह वर्क कर रहा है दिल का बोंड है एक्रिमेंट का वहीं अगण में नहीं है स्थिआ ग포feri साओर सब्सद्सारण हार आप ही दीसें不好意思 कि अधिक कुर्मइक आप में भी समस्य बाल सोचना केस IRS अभी जो कोई Grant कें YEAH और था के सांधो ने में दोशना है दूख्म करें दाने कुछ वह कोना पूर इ। हम मतलब एक 20 कॉछ संधार करना चाहता है या बनाया या उसका content गाउं से related है तो जो दर्शक होता है वो अपने आपको co-relate करना चाहता है यानि जब वो परदे पे देखता है गाहना तो गाउं का बज़रा है लेकिन जब परदे पे देखता है तो उसमें शहर का look आ रहा है तो वो co-relation टूट जाता है मतलब वो अपने आपको connect नहीं कर पाता है तो हम लोगों की कोशिश जो भी है वो यह है कि अगर content हमारा गाउं का है गाउं से relation रखता है तो उसमें फिर हर एक चीज़ गाउं से related होनी चीए चाहें वो location हो चाहें costume हो अगर content हमारा थोड़ा सा शहर का है तो उसमें शहर की पूरी location होनी चीए तो location का बहुत important role हम लोगों अभी जो हम लोगों ने तो गाउं से relation इनका रखा जा रहा है तो जो भी हमारी location है उसके पिछे आपको गाउं ही दिखाई पड़ेगा ऐसा नहीं कि हमारी content गाउं का है और हम हावाई जाज का सीन दिखा रहा है ऐसा नहीं को आपको दो तरीके का फायदा होने वाला पहला फायदा चुकि मैं खुदी एक technician हो तो technician का दर्द मैं बहुत अच्छे से समझ सकता हूं हमारा जो हमारी शुरुवात है वो technician से ही हुई है मैंने choreography से अपनी शुरू करी थी direction में हूँ, editor हूँ, camera चलाता हूँ तो एक जो technical का दर्द होता है वो मैं बहुत अच्छे से समझता हूँ इस वज़े से technical लोगों का या technicians लोगों का या जो भी परदे के पीछे हैं उनका दो तरीके से फायदा होगा पहला सम्मान बराबर मिलेगा उसमें कहीं पर भी कमी नहीं होगी दूसरा जो पैसे मिलते हैं जो revenue मिलता है उस पर भी उनका उतना ही हख होगा जितना की मालिक का हख होता है बिल्कुल recreation वाले गाने नहीं जाएंगे, original content जाएगा recreation के लिए हम आगे कुछ अपना दूसरा चैनल खोलेंगे उसमें डालेंगे लेकिन इसमें original ही content रहेगा हमारा आपने पांच दोस्तर लॉंच के रहे थे, इसमें कुछ प्राइस स्टारिस में दीड़ नहीं रहे है प्लैन तो इसमें मैं थुड़ा सटे इसमें अपने अच्छा कुछ पूछा हमारा जो concept है, हमारा जो concept है आपने अच्छा question कुचा हमारा जो concept है वो यह है कि हमने आते ही बोल दिया था कि सब को बराबर सम्मान मिलेगा तो जो हम शुरुआत कर रहे हैं इसी से आपको पता चल जाना चाहिए कि सब को सम्मान हम किस लेवल पर देना चाहते हैं और रही बात बड़े actor की, बड़े singer की तो मैं उनकी बहुत respect करता हूँ उनका भी गाना आएगा और उनके गाने आने से हमारी value बढ़ेगी और जितने छोटे actor हैं उनके आने से भी मेरी उतनी ही quality बढ़ेगी और मेरा उतनी ही सम्मान बढ़ेगा मेरी नजर में सब बराबर है जो अच्छा काम कर रहे हैं चाहे वो एक गाउं से आया हुआ हमने एक गाउं के बंदे को गवाया है जिसने कभी camera face नहीं किया जिसने कभी mic नहीं पकड़ी है उसको भी हम लोगोंने ढूडा है और उसमें हमने गाना गवाया उसको तो हमारे केलिए हमारी बड़ा मोट ही है कि जिसके पास talent है उसको promote करो उसको अगर वही चीज हमने है अच्छे से फिलमाया है तो इसको ग्लैमर भोलते हैं और वही चीज अकर हमने खराब तरीके से फिलमाया है तो वह अशलील हो जाता है बर देखने वाला दर्शक है हम हर बार यही चीज़ बोलते हैं कि देखने वाला दर्शक है अशलीलता अगर देख रहा है तो लोग सोचते हैं कि यही ट्रेंड में चल रहा है फिर कुछ अलग हटके करने की कोशिश नहीं करते हैं हमारे पास 2 गाने, 3 गाने, अभी जो गाने आ रहे हैं, जो हमारे नए गाने आ रहे हैं, आप जब देखेंगे तो उसमें आपको यही पदा चले गा, कि तीनों का ट्रेंड अलाग है मतलब असलील की जगे पे हम glamour यूज करते हैं और अगर हम कुछ नहीं कर रहे हैं तो उसमें हम concept लेके आते हैं आज देखिए हिंदी फिल्मों में हम लोगा content यूज होता है चाहे वो भोजपुरी लेंगवेज हो चाहे वो अवधी लेंगवेज हो इस समय जितनी भी फिल्में चाहे प्रकाश ज्या जी की बन दी फिल्में या अनुराक कशिब जी की फिल्में बन रही या सुधिर मिस्रा बन नहीं है उसमें आप content उठाके देख लिजिए गाना उठाके देख लिजिए वो भोजपुरी गाना है लेंगवेज भोजपुरी है अवधी भोजपुरी दोनों mix करके वो लोग काम करते हैं तो वो लोग समझ गए हैं कि हमारी लेंग्वेज में मिठास कितनी है हम व्हूलेटों si touV district, के लिए हूँ झाजए बोच्परी के लिए के लिए थे हैं पिंकि हम इस पहले तो हुम हखिज्ट में तो हिंदार हें तो ने मिणुल्स करें कुछ जो कुछ किनिक कुछ तो युनींक करते़ संदॉक Alpha TV ट इसे हम बहुत हमाई उपढ़ा है और उसी लिए सपोर्ट कर रहे हैं इसे असे अचैंप रहा है। लोग गाने से गाने जितने भी हैं बहुत अच्छे हैं और मतलब ऐसे गाने हैं जो कि हर कोई भी सुनेगा तो फदा चल लेकाँ नेगा। कि टीम कौन है टीम को बहुत फर्क पड़ा है इसमें और सारे गाने अच्छे ही पड़ेंगे जो आप बोल रहे तैस लिलता वाला ऐसर नहीं है इसमें कुछ भी तो कि टीम मजबूत है कि टीम मजबूत है थोड़ा सा डिफ्रेंट इसमें मिले गाल क्योंकि अभी तक हमने जितने भी गाने किये हैं सारे गाने हम लोग के modernize होते हैं बट इस बार सरके साथ एक concept बना के first time मैं अपने direction में एक village pattern में मैंने shoot किया है proper जिसे कहते हैं कि एक realistic चीज़ों को shoot किया है अभी तक जितने भी हमारे गाने हैं सारे गाने modernize होते हैं और यह एक अलग experience है सरके साथ क्योंकि सरक्या भी support मिला और एक गुरू और सिसे का एक combination कि और भी अच्छे से निखर किया है सारी चीज़े project अच्छा लगेगा बहुत जल्द अब भौषपूरी में सबसे हीट अब कौन से गाना है अबने suit किया है और किसके सीज़ार काम किया प्र भौषपूरी अबने सबके साथ काम किया है हमारा सबसे हीट गाना अभी recent ली चल आपर अब राज्याद्विया का लागे लुचा है केसारी सरकार उसके पहले स्टार्टिंग मैंने भोश्पूरी में किया था गाना लाल्टिन 2.0 आज से एक साल पहले, दिसंबर 2020 में, उसके बाद मैंने जनाबे आली, सारी सरकावा, महबत उजाता, पहन सिंह सरकावा, रंग लोगन है, जानु जसा ही, रितेस पांडे जी, तो कल्लू जी क के साथ हमारा सबसे इट गानाम लोगों का है, जी है रादेपू, 2.0 और अभी, बट वो सारे गाने हैं, बट यह जो गाने हैं, जो अही कलाग एक्स्पूरी में लोग और भी ज्यादा पसंद करना चाहते हैं, कि हमें अपना गाह, हमें अपना जगह देखने को मिने, तो उस तरीगे के लोकेशन पे सर जागे, आपके साथ सोग किये हैं, लगी जी क्या कहना थाएंगे, पुछिए क्या कहना थाएंगे, आप म्यूजिक कम्टी बारों क्या रख पराई जाएंगे, फर्स फॉर्स फॉल तो IFA Music World को congratulations, और सभी thank you, योगेज भईया and आजार भईया विवान सो और मुझे चूज करने के लिए इस प्रोजेक्ट में अपने साथ जॉइंट करने के लिए, और जो भी गारी यहां पे बनेगे, आपको उसका एक फूटिस्टेप मिलेगा तो आप लोग अपनी कर सकते हैं, इंजाए कर सकते हैं जो हम लोगों का एक लेवल है कि quality video, और lighting, stylist, same चिज़े इसमें भी दिखने को मिलेंगी, बड़ी गाडियां, यह सब एक रेलिस्टिक गाउं देखने को मिलेगा, इसमें पहल गाडी देखने को मिलेगा, इसमें गाउं देखने को मिलेगा, इसमें खपडएले का गार, तरीगी का पैटन है ये सेम आर्केष्ट्रा का लुक देखने को मिलेगा थोड़ा सा डिफरेंट थोड़ा सा मिर्च मसाला हमनों डाले हैं बट टच वही है कि आर्केष्ट्रा में लोग इंज्वाय कैसे करते हैं रड़के बहुत अधिक म्यूजिक अंपरिया कुल चुक्छ करें लोकेशन के आरब हो पर शुट में मुझे लगता है कि नवंबर का सपासम Direction साधियायह है खेसारी भीया से बात हो गई है और अब तो हम ग्लोबल के साथ में ही काम कर रहे हैं तो जो भी बाउंडेशन थी वो भी हट गई है और पवन जी से भी हमारी लगवग बात हो चुकी है कल्लू जी के करीब 6 गाने हम लोगों ने तयार किये हैं जो शायद अक्टूबर में शूट हो जाएंगे और अंकुष राजा हो गए बहुत सारे ऐसे सिंगर है जिन से हमारा लाइन अप खो चुका है कॉंसेप जा चुका है और म्यूजिक तयार हो रही है तो मुझे जो मेरा अंदाजा है पवन भीया और केसारी जी का सांग नवंबर के असपास आजाएगा चैनल पे अजाजी क्या कुछ जादी कि अविलने के तयारी में कुछ बेस्ट देने के टारगेट वन बिलियन नहीं अब बिलियन का टारगेट है प्रप्रागेट में अब बिल्कुल खास होगा कि टीम से जो पी जुड़ा हुआ सब को उस गाने का जो पी रविन्टी हुआ है कर अब बिल्कुल मिलेगा बिल्कुल आपको इजाएगा तो प्रमोट करेए जैंड़े प्रिशादी क्या सुपकामना देना चाहती हूँ और मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत कुछ अलग करने वाले हैं और एक पॉस्टिव बाइप सा रही है और आइविश की बहुत अच्छा कुछ होना है जो कि दबंग सरकार बना रहा था उस समय की अलबम और गया है क्या उस बॉस्टिव में कुछ बदलाव आ रहा है बदलाव तो काफी आ गया है और जब मैं दबंग सरकार बना रहा था उस समय की अलबम और सौंग्स में मुझे बहुत ज़ादा मन नहीं करता था काम करने का बट अभी जो अलबम्स का पैटर्न आ गया है वो लाइक मेरी दबंग सरकार जैसा ही यानी मेरा टेक्श्चर है अच्छा शूट हो रहा है चाहे वो कल्यू जी की फिल्म हो गाना हो या पवन जी का हो या खिसारी जी का किसी का भी जो भी इस समय काम हो रहा है वो बहुत अपर लेवल पर काम हो रहा है तो मेरा कॉंफिडेंस बल गया और मुझे लगा कि हाँ दबंग सरकार जैसा कुछ मैं आपे भी एल्बम फिल्ड में भी कर सकता हूँ सो मैंने हाथ बढ़ाया और आजाद भाई का सपोर्ट मिल गया आजाद भाई का कॉंसेट मेरा कॉंसेट थिंकिंग मैच हो गई और राहुल वोरा जो हमारे पार्टनर हैं जिनकी कंपनी आरवी बीट्स उनका भी थौट मैच हो गया ग्लोबल भाया राजकुमार भाया का मैच हो गया तो हम सारे लोगों के टीम जो है जब एक जिसको बोलते हैं टीम बनी तो उससे कुछ बड़ा धमाका जल्द ही आप सब लोगों के सामने आने वाला है और मुझे लगता है देड़ से दो महने में जो हम लोग का कॉंबिनेशन का एक बंबलास्ट होने वाला है तो आप लोगों के सामने जल्दी ही आएगा और उस बंबलास्ट का सब लोग मजा लेंगे सब गाउं की बार चल रही है कि सब्सक्राइगा तो जो गाउं और शहर के बीच का माहौल है उसी परिवेश में हम लोग शूटिंग का प्लान बनाते हैं और वही परिवेश आप को दिखाई पड़ेगा जी एक मेरा थॉट है मेरा अभी एस तुन्टिसिक्स हो रहा है मैं अभी 1989 अट्टू था उजन में क्या मेरा सहर था मैं भूल चुका हूं मुझे नहीं कुता है अभी अगर हम मेरे इस की इतने रड़के हैं हम तो देख रहे हैं हम तो फरारी देख में तो हमारा यहीं जरिया है मुजिक वीडियो या फिल्म कि हम उनको कुछ टाइम का 2000 या 1989-1990 के हम थॉट्स को लाके दिखा सकते हैं और सबसे इंपोर्टन चीज है कि जो हमारे दर्शक हैं जो हमारे इन गानों को देखना पसंद करते हैं वो उनका कल्चर अभी भी मोब कैमरे पर वही सेम चीज दिखती है तो उनको अच्छा लगता है जितने भी हिट गाने चल रहे हैं उनमें कुछ न कुछ खास बास जरूर होती है बगेर म्यूजिक के बगेर लिरिक्स के कोई भी गाना हिट नहीं हो सकता है तो मेरा यह कहना है कि जो परिवेश चाहते हैं लोग उस पे जादा काम करें हाँ आपने बहुत अच्छा को पुछा कि इस समय का जो गाउं है वो पहले वाला नहीं रह गया जो नदिया के पार फिल्म वाला गाउं नहीं रह गया लेकिन हाँ अभी भी गाउं है तो जो इस समय का गाउं है उसी परिवेश को हम लोग और जो बेसिक चीज है जो मैंने शुरुवात में बोला था कि हमारे इस चैनल से जो नए नए सिंगर हैं जो क्योंकि जब से मैंने इंडियन फिल्म एकैडमी खोली है मेरे पास कई फोन आते हैं कि सर मैं सिंगर बनना चाहता हूं मैं क्या करूं तो आज मैं उनको पताता हूं कि एक प्लेटफॉर्म हम लोगों ने मिलके तयार कर दिया है आईफा म्यूजिक वर्ड और आरवी बीड्स उन सिंगरों का बहुत-बहुत स्वागत है जिनके पास टैलेंट है और आप्शन नहीं है वो हमारे पास आएं योटूब पे जाएं नंबर ढूड़ें नंबर प भी इस पहल में जुड़ें साथ दें क्योंकि देखिए नए कलाकारों को जनम देने वाले हमीं लोग होते हैं जब तक हम लोग आगे हाथ नहीं बढ़ाएंगे तब तक नए लोग घुट-घुट के मरेंगे और मर भी रहें तो मेरी और आजाद भाई की जितनी भी है हम लोग पूरी कोशिश करेंगे की जिनके अंदर टैलेंट है उनको सामने ले के आए था दबंग सरकार के बाद मेरी तीन फिल्में हैं एक फिल्म है बिल्कुल पाइपलाइन में आ चुकी है जिसका मैं अनॉस्मेंट कर चुका था लेकिन हमारी जो करोना काल में विद्या पेट उसमें भी में कल्लू का पूरा लुक चेंज करने की कोशिश में हूँ और उसी के बाद हमारी एक फिल्म है जिसका नाम है शुकला जी उसमें भी कल्लू जी है उसको उसमें फिर कल्लू का अलग रूप लेके आ रहा हूँ और तीसरी फिल्म है जिसका नाम है म काम कर रहा हूं और लिरिक्स भी हमारे हैं प्यारे लाल कभी जी बीए साथ में इस बीज में तो बहुत सारी फिल्म हमाने किया ही ने क्योंकि लागडाम में तुछ ज्यादा मना दिया गाम में जाके तो मुजिक अल्गॉम पे जादा ले हुआ है तर्शकों से ये कहना चाहता हूं कि पहली बार हम लोग इस फिल्ड में आए हैं जैसा प्यार आपने सब को दिया वैसा यार हम लोग को भी दीजिए और अगर आपको कहीं से कोई शिकायत होती है तो आप उस नंबर पर मैसेज करिए वाट्सप नंबर दिया रहेगा आपको स सब्सक्राइब करिए और अगर पसंद आए तो लाइक भी करिए अगर पसंद आए तो बिल्कुल लाइक मत करिए लेकिन पसंद आए तो लाइक करिए जिससे हमें ये पता चलता रहेगा कि किस तरीके के कंटेंट हमें और बनाना है तो ये जाते आते में कहना चाहूंगा बाकि जो मीडिया लोग मीडिया वाले भाई हमारे हैं उनका भी सपोर्ट से यह कोई कि दबंग सरकार जब मैं बना रहा था तो आप लोगे सपोर्ट की वज़े से काफी कुछ चीज़ें हमारी लिए पॉसिबल हो पाई थी जो कि नहीं थी मैं बिल्कुल कैमरे के सामने पेनली बोलता हूँ मुझे इसमें कोई भी डर ने जो कि मैं नहीं कर सकता था अगर मीडिया मेरे साथ नहीं होती तो शायद इतना बड़ा रिस्क भी नहीं ले पाता क्योंकि जो कल्चर चल रहा था उसमें वो कल्चर मुझे उतना रिस्क लेने के लिए आगे नहीं बढ़ाता लेकिन मीडिया के भाईयों ने हमें बहुत सपोर्ट किया था और उनका बहुत ज़्यादा इंपोर्टन रोल है और ऐसे ही यह जो मैं नया इस्टेप उठा रहा हूं चैनल ला रहा हूं मार्केट में इसमें भी मीडिया वाले भाईयों का बड़ा सपोर्ट रहेगा बाकी आप लोगों को जैसा सही लगेगा आप करियेगा बिल्कुल करियेगा और अगर कहीं पर कोई माइनस पाइंट डिकता है तो आप जरूर मुझे उसके बारे में बताईएगा हम उसको बिल्कुल बदलने की कोशिश करेंगे